दोस्तों नमस्कार। चुनाव प्रक्रिया शुरू हुई 22 तारीख से, आज एक के बाद एक दिन बढ़ते चला जा रहा है और कहीं कहीं लोगों की धड़कनें बढ़ती चली जा रही है। इस समय हम मौजूद है वसई कांग्रेस भवन में। आज कांग्रेस ने वसई विधानसभा 133 से अधिकृत प्रत्याशी के तौर पर विजय सेठ जो हमारे पास इस समय बैठे हैं उनका ऐलान किया है। विजय जी ये 2019 में भी चुनाव लड़ चुके हैं और 2019 में भी काफ़ी टफ इन्होंने मुकाबला यहाँ पर दिया था। इस बार एक बार फिर इनको मिला है। हालांकि 2019 में शिवसेना और महायुति तब की उनकी तरफ से लड़े थे और इस बार कांग्रेस की तरफ से लड़ रहे हैं। पुराने कांग्रेसी नेता है, इनसे मुलाकात करते हैं और जानते हैं क्या विजन है और क्या कुछ इनका कहना है। विजय सर, सबसे पहले आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि कांग्रेस पार्टी ने आपको टिकट फाइनल किया है और आप कांग्रेस के टिकट पर 2024 का चुनाव लड़ने वाले हैं, तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
विजय पाटिल साहब, आपने 2019 चुनाव भी लड़ा है। चुनाव को यहाँ आप रूट लेवल के आप एक नेता है, ऐसे कम ही नेता है जो कि पूरे समय के नेता हो। इस चुनाव में दिखते हैं, बाकी दिन नहीं दिखते, लेकिन आपके बारे में ऐसा नहीं है, लोगों में आपकी एक अलग छाप है। उसके बावजूद 2019 में किसी कारणों से आपकी हार हुई थी, तो 2019 और 2024 किस तरह से अलग है? 2024 में कितने अवसर है?
2024 में 108 तक का हमारी जीत होने वाली है, इसमें कोई संदेह ही नहीं है। आपको मालूम है कि वो टाइम में कांग्रेस ने सीट उनको छोड़ी थी, एक उनके साथ में एक विश्वास था, उनके साथ में सत्ताधारी के साथ में दोस्ती था, वो दोस्ती कांग्रेस ने निभाई, मगर उन्होंने दो दफ़ा 2014 में भी उनको सहकार दिया था, वो टाइम में भी उसने दोस्ती निभाई नहीं, वो बीजेपी के साथ में बैठे थे। चलो उनको कुछ प्रॉब्लम होएगा करके कांग्रेस वाले ने माफ़ किया होएगा, मगर 19 में भी 3 सीट एमएलए की उसको छोड़ी, खासदार की भी छोड़ी थी, तो भी पहला जो आघाड़ी का सरकार बैठ गया हमारा तो उसके साथ में थे। उसके बाद में जैसे पे कांग्रेस आघाड़ी की सरकार गिर गई और शिंदे गट की और देवेंद्र फडणवीस की बीजेपी की सरकार, युति की सरकार बैठ गई, तो तुरंत उधर से पलटी मार के वो उस तरफ जाके बैठे और उनको सहकार देना चालू किया। तो ये जो एक विश्वास था, वो विश्वास की दखल उन्होंने लिया नहीं, इसलिए हमारे सम्मानीय पटोले साहब प्रदेश अध्यक्ष है, उन्होंने सब इनको जाना है कि अपने कांग्रेस वाले कार्यकर्ते अच्छे हैं, इधर जनता कांग्रेस के साथ में, वहाँ विकास आघाड़ी के साथ में, अ, उद्धव जी, माननीय उद्धव जी जब सीएम सीएम बने तो पहला उनको ऐसा अल्पसंख्यक बोलते थे कि ये हिंदुत्ववादी है, मगर अभी जब भी बैठे तो उसने देखा कि ये अच्छे सोशल वर्कर है, एकजुट रहना चाहते हैं, तो उद्धव जी को भी अभी बहुत लोग मानने लगे अल्पसंख्यक, और इसका फायदा अभी हो रहा है। पवार साहब भी मतलब अच्छे नेता हैं, पवार जी को भी सम्मान हर जगह में होता है, तो महाविकास आघाड़ी का वसई में अच्छा सम्मान होएगा। और इन्होंने जो विश्वास का जो विश्वास था इनके ऊपर, उधर कुछ इधर धोखेबाजी हुआ है, इसलिए उसको जो अभी साथ दिया नहीं। और एक ही बात बोलता है कि वो टाइम में उसको एक सौ एक लाख दो हजार उसको वोट गिरी थी, तो उसमें मिनिमम ऐसा समझो कि तीस से पैंतीस हजार वोट कांग्रेस की और राष्ट्रवादी की उसके साथ में गई थी, इसलिए वो जीते थे। अभी मेरे ख्याल से थे वो अकेले हैं, अगर उसको वो ताकतदार समझते हैं तो मेरा उसको एक ऐसा बोलना है कि उसने खुद पे बल पे लड़े और खुद जीत के दिखाए। इतना ही बोलता है कि देखो कभी भी है ना, दूसरे का सहकार लेके जीत वो पूरी जीत नहीं होती है, वो जीत अधूरी होती है। तो इसलिए अभी सरकार वाले ने तो उसका कंधा निकाल दिया है, अभी खुद के बल पे लड़, उसको लड़ना है।
आप जिनकी बात कर रहे हैं, आपका इशारा बहुजन विकास आघाड़ी की तरफ है। 2019 में आपकी और बहुजन विकास आघाड़ी की सीधी टक्कर थी, लेकिन इस बार तिरंगी लड़त होगी, तो तिरंगी लड़त में आपका पलड़ा कितना भारी है और बाकी दो पार्टी की क्या स्थिति है?
नहीं, हमारा पलड़ा देखो, जो अभी खासदारकी की इलेक्शन हो गया तो इधर मेरे को 77,000 वोट गिरा था, मगर अभी कुछ 68,000 वोट गिरा। तो एक ही बात है, हमारे जो वोटर्स थे वो वोटर कम से कम 20,000 वोटर्स है ना, वो घूमने को बाहर गए थे छुट्टी पे, इसलिए वो वोट है वो मिनिमम उसमें से मैंने बोलता है कि 20,000 वोट हमारे गए थे, मगर 15,000 वोट तो हमारे गए। अगर 68 को 15,000 जुड़े तो हम लोग करीब करीब 90 के आसपास तो वो टाइम में पहुंच गए थे। उसके बाद में अभी नए हमारे मतदार तय हुए, ऊपर से हमारे जो सहकारी पक्ष है उनकी भी इधर ताकत बढ़ गई ले। अ, हमारी कांग्रेस को तो इधर बहुत पुराने वोटर्स हैं, मगर अभी अ, सेने की भी ताकत भी अच्छी तरफ से बढ़ गई, उद्धव जी मानने वाले भी बहुत है, तो परसेंटेज हमारा बहुत बढ़ेगा। हम इधर मिनिमम 1 लाख से लेके 1,25,000 तक हम इधर वोट निकालेंगे और अच्छी तरफ से हमारी जीत हो जाएंगी।
आपके मुद्दे क्या रहेंगे, किन मुद्दों को लेकर आप अपने वोटर के पास जाओगे?
मुद्दे तो वसई के बहुत है।
इधर जितना भी नागरीकरण हुआ है उसको कुछ भी सुविधा मिली नहीं है। पानी का आज भी इधर टैंकर लॉबी जोर से है, इधर इलेक्ट्रिसिटी का ठिकाना नहीं है, इधर ट्रैवलिंग का ठिकाना नहीं है, इधर रोड का ठिकाना नहीं है। तो इधर वसई के जितने भी शहर में जो प्रॉब्लम है वो शहर के प्रॉब्लम लोग तो बहुत त्रस्त हुए। ऊपर से हमारे ईस्ट में देखा जाए तो हमारे 29 ग्राम पंचायती इसने जो अड़ा के रखी है तो उसके बहुत 29 ग्राम पंचायत के लोग इसके ऊपर नाराज है। उनसत्तर गांव के जो पानी योजना 2007 से तैयार होके जो मेरे ख्याल से 2009 में टाकी भी बांध के तैयार थी, आज 2009 से 2024 हो गया, वो टाकी में पानी नहीं गिरा। उनसत्तर ग्राम पंचायत आज पानी के लिए वंचित है। तो उसका जवाब तो अभी ये जो जितने मतदार है ये इलेक्शन में उसके देंगे, वो खासदार के भी, भी दिए थे एक हज-, एक लाख दो हजार से वो इक्यावन हजार पे आई, समझा ना। तो वही जवाब मतदार देंगे, हमको कोई उसके खिलाफ बोलने का जरूरत नहीं। जो भी है जनता है, मतदार है, उसको जवाब दे के कांग-, महाविकास आघाड़ी के हर उम्मीदवार बस पालघर में जीत के देंगे, इतना मैं बोलना चाहता हूँ।
हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के जिलाध्यक्ष अनिल अल्मेड़ा जी है, उनसे भी कुछ चंद सवाल करते हैं। अल्मेड़ा जी, क्या कहेंगे, आप एक पार्टी के, कांग्रेस पार्टी के आप जिलाध्यक्ष हैं, तो अभी मैंने आपके प्रत्याशी से बात की, इन्होंने अपनी बात रखी। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि आपकी पार्टी सिर्फ अकेली नहीं है, महाविकास आघाड़ी एक घटक दलों के साथ है, किस तरह से घटक दलों से आप समन्वय करेंगे? काफ़ी कम समय है, एक वोटर बैंक आपका जरूर है, लेकिन कहीं ना कहीं उस वोट बैंक को वोटिंग के समय तक ले जाना, इसके लिए आपके क्या प्रयास रहेंगे?
नहीं, हमारे यहाँ अभी वसई 133 में 354 बूथ्स है। हर एक बूथ पे हमारा बूथ कमेटी है, हर एक बूथ पे हमारा बीएलए है, हर एक बीएलए के पास लिस्ट पहुंचा है। और लोकसभा में हमने जो हमारे महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार थे उनको जो मेहनत किया था, तभी हमारा समन्वय ऑलरेडी है। जो इंडिया आघाड़ी के घटक पक्ष है और जो नेता लोग हैं वसई के, वो ऑलरेडी कांटेक्ट में है। तो उनको कांटेक्ट करना, फॉर्म भरते समय आप देखेंगे आज भी राष्ट्रवादी के जिलाध्यक्ष यहाँ आए थे, सेना के पदाधिकारी आए थे। तो हमारा अभी जो वोटिंग परसेंटेज है वो बढ़ाने की हमारी कोशिश है। लोगों को मालूम है ये वसई की सत्ताधारी है, जो अभी 2014 में मोदी सरकार और इन्होंने जो भ्रष्टाचार चालू किया है और जो मनमानी कारोबार चालू किया है, वसई में सो 30 साल से चल रहा है। लोगों का विरोध है, मगर ऊपर के लीडरशिप को मैनेज करके आज तक उन्होंने कांग्रेस का सपोर्ट लिया था। जब भी विजय शेठ को 77,000 वोट्स मिला, अगर 2019 में कांग्रेस का डिसीजन विजय शेठ के साथ में रहता तो आमदार 5 साल पहले ही होते। ये नाना भाऊ पटोले ने जान लिया था और प्रॉमिस किया था इन्हों को कि वसई आगे 2024 में कांग्रेस लड़ेगी तो वसई भी लड़ रही है, शायद नालासोपारा भी कांग्रेस लड़ रही है और अच्छा माहौल है। राहुल जी गांधी ने जो भारत जोड़ो यात्रा, भारत जोड़ो न्याय यात्रा, लोगों को न्याय देने की कोशिश की है। यहाँ का वसई का भ्रष्टाचार और महायुति सरकार का भ्रष्टाचार लोगों तक उजागर करके वो बंद करने का है भ्रष्टाचार, और लोगों को सुविधा देने की है, बेसिक सुविधा देनी है। यहाँ इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉब्लम है, रोड के प्रॉब्लम है, पानी का, पानी सप्लाई का प्रॉब्लम है, ट्रांसपोर्ट के प्रॉब्लम है, वो सब प्रॉब्लम में ध्यान देके हमारे गांव में हमारे राष्ट्र 29 विलेजेस जो एक्सक्लूड कर रहे हैं, जो झूठा एफिडेविट दे के अभी तक लटका के रखा है, वो भी इसमें, अ, लड़ाई करके सरकार में आके महाविकास आघाड़ी का सरकार डेफिनेटली आ रहा है। 200 के आसपास सीट मिल रही है, तो उसके, उसके माध्यम से वसई के, अ, हवा जो है, लोगों की जो अपेक्षा है वो पूरी कर सकते हैं हमारे में।
सर, मेरा आखिरी दो सवाल ये है। एक सवाल पहले है कि अभी कुछ टिकट को लेकर थोड़ा असंतोष आपके घटक दलों में था, एक सवाल ये। दूसरा सवाल, आपने अपनी चर्चा में वाढवण, वाढवण बंदर का जिक्र किया। वाढवण बंदर को लेकर इतना सब विरोध हुआ, उसके बावजूद भी वाढवण बंदर जो है वो प्रोजेक्ट मंजूर हो चुका है और उस पर काम चालू है। आपने ये भी जिक्र किया कि राहुल गांधी जी खुद इस मुद्दे को उठाने वाले हैं, तो ये मुद्दा कहाँ तक लेके जाएगी कांग्रेस?
नहीं, नाना भाऊ पटोले ने अभी एक, अ, 15 दिन पहले जब भी पत्रकार परिषद किया था, तभी वाढवण बंदर के बारे में भाईंदर में हमारी मीटिंग हुई थी, तभी उनको बोला था, तो उन्होंने क्लियर कट भूमिका लिया था कि वाढवण बंदर में, अ, जब तक कॉम्पेंसेशन या अच्छा कुछ प्लान जिस जो अफेक्टेड है फिशरमैन उनके लिए नहीं बनता है, तब तक वाढवण बंदर हम आगे जाने नहीं देंगे। महाविकास आघाड़ी की सरकार तो बन रही है, हमारा उसको विरोध रहने वाला है, क्योंकि इससे यहाँ का पर्यावरण भी इफेक्ट होने वाला है, लाखों मच्छीमार है उनका रोजगार बंद होने वाला है, तो उनको कॉम्पेंसेट कैसे करने वाले हैं, उनको जॉब किधर से देने वाले हैं, वो क्लियरिटी देने के बाद ही उसको ग्रीन सिग्नल देने वाले हैं। हमारा कांग्रेस का महाविकास आघाड़ी का वाढवण बंदर के लिए विरोध है, नेशनल इशू है। अडानी अंबानी के लिए इतना बड़ा पोर्ट दे के लोगों के रोज, रोजगार जो देने का है वो बाजू में रख के भुखमारी बढ़ानी है क्या, क्या वही सवाल है।
हाँ, एक सवाल छूट गया है, उसका जवाब नहीं दिया आपने कि आपका जो टिकट को लेकर थोड़ा असंतोष था।
नहीं, कैसा है देखो, टिकट के लेकर असंतोष ऐसा कुछ नहीं है। जो वसई के सत्ताधारी के साथ जो जुड़े हुए पदाधिकारी है, आज तक ऐसी कंडीशन थी सब पार्टी चलाने का काम वसई के सत्ताधारी करते थे, तो जो अभी विरोध आया है वो उसी में से आया है। ऐसा कुछ खास मैंने सब पदाधिकारी के साथ बातचीत किया है, वो विजय शेठ के साथ है। 5 साल में जो भी प्रोग्राम उन्होंने किया है विजय शेठ से मदद लेके फाइनेंशियल सपोर्ट और लेके किया हुआ है और अच्छी तरह तालमेल है। ऐसा कुछ नाराजगी का इसके आगे फॉर्म भरते समय बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा।
तो अब दो दिन बाद में, अ, विजय जी जो है अपना नामांकन भरने वाले हैं 29 तारीख को, उस दिन भी हम आपको दिखाएंगे। और जो एक बात कही जाए कि जो अभी तक का सर्वे ग्राउंड का निकल कर आता है तो यही सर्वे है कि इस बार अगर कांग्रेस, खासकर विजय पाटिल जी, इनका चेहरा यही एक बहुत बड़ा चेहरा है, अगर इस बार ये कोशिश करे तो काफ़ी चांसेज है, क्योंकि इस बार पिछले बार के मुकाबले कुछ अलग समीकरण है। पिछली बार दो तरफा लड़ाई थी, सीधा मुकाबला था, लेकिन इस बार त्रिकोणी मुकाबला है और उसमें कहीं ना कहीं एक दूसरी पार्टी एक दूसरे का गेम बिगाड़ सकती है, बना सकती है। तो उसमें कांग्रेस के पास उनका जो अपना वोट बैंक, पक्का वोट बैंक है, वो उसको काफ़ी फायदा कर सकता है। आने वाले समय में देखा जाएगा, अगली तेईस तारीख को पिक्चर साफ हो जाएगी कि कौन आमदार बना है। तब तक हमारे लिए जिन जिन्होंने फॉर्म भरा है सभी आमदार है, सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।